Hello friends, welcome to HSSC Adda. HSSC Adda YouTube channel पर आप सभी साथियों का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। तो प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं, रेलवे NTPC का जो एग्ज़ाम हुआ था प्यारे बच्चों, CEN 1 2019, ये जो एग्ज़ाम थे रेलवे ने कंडक्ट करवाए थे पहले CBT 1 जिसको बोला गया था, CBT 1, उसका जो है रिजल्ट आ गया है और बहुत ही जल्द रेलवे जो है CBT 2 के एग्ज़ाम लेने वाला है। तो इन एग्ज़ाम्स को देखते हुए हमारे बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो हमारे साथ यहाँ पर जुड़े हुए हैं HSSC Adda YouTube channel पर, जो रेलवे की भी तैयारी साथ के साथ कर रहे हैं। तो उन सभी के लिए एक सीरीज़ मैंने शुरू की है जिसमें हम CBT 1 में जो रेलवे ने एग्ज़ाम लिए हैं उन सभी एग्ज़ाम्स को हम करेंगे। जब तक हमारा एग्ज़ाम CBT 2 का नहीं हो जाता, डेली हम कम से कम एक पेपर का मैथ और रीजनिंग का सॉल्यूशन हम यहाँ पर करेंगे। तो जितना संभव हो सकेगा ज़्यादा से ज़्यादा हम पेपर सॉल्व करने की कोशिश करेंगे यहाँ पर। और हम जो इस पेपर की शुरुआत कर रहे हैं, आज हमारा जो पेपर है ये 3/3/2021 यानी कि 3 मार्च 2021 को 10:30 से 12 जो सुबह शिफ्ट थी उस शिफ्ट में ये पेपर हुआ है। और इस पेपर से हम आगे जो है जितने भी पेपर होंगे वो पेपर हम सोल्व करेंगे। इससे पहले के जो पेपर रह गए हैं उनको हम बाद में सोल्व करेंगे। फिलहाल हम यहाँ से सीरीज़ की शुरुआत जो है कर रहे हैं। इस वीडियो में आपको मैथ का सॉल्यूशन मिलेगा। इससे जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें इसी पेपर का रीजनिंग का सॉल्यूशन आपको मिलेगा। तो प्यारे बच्चों, मुझे उम्मीद है ये सीरीज़ आपको पसंद आएगी। आपको ये सीरीज़ अगर ज़रूरत है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आप नहीं चाहते हो कि ये सीरीज़ कंटिन्यू न की जाए, उसके बारे में भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना है। और अगर कंटिन्यू रखना चाहते हो तो भी मुझे आप बताएं। इस सीरीज़ को हम यहाँ पर शुरू कर रहे हैं प्यारे बच्चों। तो हमारा यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन है उसमें क्या दिया हुआ हमारे सामने, इसको हल करना हमें चार सही एक बटे तीन गुणा दो सही चार बटे पाँच और डिवाइड बाय दो सही एक बटे तीन। तो सिंप्लीफिकेशन का सीधा सीधा सवाल है। बोर्ड मास का जो फॉर्मूला है वो यूज होता है यहाँ पर। तो चार सही एक बटा तीन हमारा बन जाएगा तीन चौके बारह और एक तेरह बटे तीन, गुणा का साइन रहेगा यहाँ पर, पाँच दूनी दस और चार चौदह बटे पाँच, और यहाँ पर डिवाइड का साइन है तो इसको भी हम मल्टीप्लाई का साइन कर देंगे। जैसे ही हम इसको मल्टीप्लाई का साइन करेंगे ये ऊपर आ जाएगा हमारा, और क्या हो जाएगा इसका जो डिनोमिनेटर है वो ऊपर जाएगा और जो इसका नोमिनेटर है वो नीचे आ जाएगा। तीन दूनी छः और एक सात बटे तीन, यानी कि ये हो जाएगा हमारा तीन बटे सात। ये सारी चीज़ें हमारे सामने बन जाएंगी। अब यहाँ पर हम तीन से तीन काट सकते हैं, सात से हमारा कट जाएगा ये दो पे, सात दूनी चौदह, और हमारे पास क्या बच गया तेरह दूनी छब्बीस और छब्बीस बटे पाँच जो है हमारा आंसर आ जाएगा यहाँ पर। और इसको हम अगर फ्रैक्शन के तौर पर लिखेंगे तो पाँच सही एक बटे पाँच जो है हमारा राइट आंसर हो जाएगा, जो यहाँ पर आपके सामने शो भी हो रहा है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, ये हमारा ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन दिया हुआ है, इसको ध्यान से पढ़ेंगे। ये क्वेश्चन मैंने कंप्लीट मैथ का जो कोर्स है वहाँ पर भी करवाया हुआ है, बहुत पुराना क्वेश्चन है, एसएससी ने बहुत पहले ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। फाइव साइन थीटा प्लस बारह कोस थीटा बराबर है तेरह के, Five cos theta minus twelve sine theta का मान जो है हमें बताना होगा क्या होगा। तो प्यारे बच्चों बहुत ही आसान क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को करने का सबसे आसान और सबसे बेस्ट तरीका मैं आपको बताता हूँ। वैसे तो इसका जो आंसर है वो बिल्कुल साफ नजर आ रहा है जीरो। हमेशा इस तरह की फॉर्मेट जब भी दिखेगी तो आंसर जीरो रहेगा। अब इसको सोल्व कैसे करना है मैं सॉल्यूशन बता देता हूँ। तो हम क्या करेंगे, left hand side right hand side, यानी कि डिवाइड बाय तेरह बोथ साइड, ठीक है। दोनों साइड तेरह से डिवाइड करेंगे तो ये कट के एक आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर एक आ गया तो हमारे पास एक आइडेंटिटी होती है। आइडेंटिटी क्या होती है प्यारे बच्चों, sine square theta plus cos square theta हमारा किसके इक्वल होता है, हमेशा वन के इक्वल होता है। तो यहाँ पर हमें वही आइडेंटिटी यूज़ करनी है। इसका मतलब क्या हो गया, फाइव साइन थीटा और प्लस बारह कोस थीटा, ठीक है। हमने तेरह से डिवाइड किया तो यहाँ पर भी इसके बटे में क्या आ जाएगा, तेरह कोस थीटा, बारह बटे तेरह कोस थीटा, और यहाँ पर पाँच बटे बारह कोस थीटा, सॉरी तेरह, पाँच बटे तेरह हमारा cos theta sine theta plus बारह बटे तेरह कोस थीटा बराबर है एक। अब ये कैसे हुआ, तेरह से डिवाइड कर दिया दोनों साइड तो एक आ गया। यहाँ पर होगा क्या प्यारे बच्चों, यहाँ पर एक ट्रिपलेट यूज़ हो रहा है, ठीक है, ट्रिपलेट का यूज़ हो रहा है। यहाँ पर हमारे पास एक ट्रिपलेट होता है पाँच बारह और तेरह का। जिस बच्चे ने ट्रिग्नोमेट्री का थोड़ा बेसिक अच्छे से किया होगा उसके लिए ये बिल्कुल भी मुश्किल सवाल नहीं था, क्योंकि रेलवे जो है वो एडवांस मैथ में ट्रिग्नोमेट्री से हर सेट में एक दो क्वेश्चन जरूर पूछता है, तो ध्यान रखना है। अब sine square theta plus cos square theta बराबर हमारा किसके होता है, वन के। इसका मतलब ये है प्यारे बच्चों, एक साइन थीटा तो हमारे पास ये रहा और पाँच बटे तेरह की जो वैल्यू ना प्यारे बच्चों वो भी हमारी क्या है, मतलब इसका साइन थीटा हमारा किसके इक्वल आ गया, पाँच बटे तेरह के इक्वल आ गया। इधर से कोस थीटा हमारा किसके इक्वल आ जाएगा, कोस थीटा की वैल्यू हो जाएगी हमारी बारह बटे तेरह। अब ये ऐसा क्यों हुआ है, क्योंकि यहाँ पर देखो इसको अगर साइन स्क्वायर थीटा करना है तो साइन थीटा के साथ हमें साइन थीटा मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ये हमारे पास पाँच बटे तेरह था, ये बारह बटे तेरह है, इसको कोस स्क्वायर थीटा करना तो इसका मतलब ये क्या है, कोस थीटा है। तो ये हमारे पास वैल्यू अवेलेबल होगी। अब यहाँ पर देख सकते हो तुम लोग, हमें वैल्यू किसकी फाइंड आउट करनी है, five cos theta minus twelve sine theta. तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ पाँच गुणा कोस थीटा की वैल्यू कितनी है मेरे पास, बारह बटे तेरह, इसको बारह बटे तेरह से मल्टीप्लाई करेंगे, ब्रैकेट में रख लेते हैं इसको, माइनस करेंगे किसको, बारह गुणा यहाँ पर साइन थीटा में माइनस करना, तो साइन थीटा की वैल्यू क्या है, पाँच बटे तेरह। यानी कि आप देख सकते हो यहाँ पर अगर मैं इसको ओपन करूँगा तो ये मेरे पास क्या बन गया, साठ बटे तेरह, बारह पंजे साठ, यानी कि इसको मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ इस साइड, ठीक है, साठ बटे तेरह। उसके बाद माइनस का साइन लगा हुआ है, बारह पंजे साठ और बटे में क्या है तेरह, तो साठ बटे तेरह, दोनों बिल्कुल सेम टू सेम है, बीच में माइनस का साइन कट जाएंगे तो आंसर क्या हो जाएगा, जीरो। ये इसका सबसे बेस्ट और सबसे आसान सोल्यूशन था। इसको वैसे तुम लोग चाहो तो बेसिक से भी बना सकते हो, लेकिन उससे थोड़ा सा टफ हो जाएगा ये। ये सबसे आसान तरीका है इस क्वेश्चन को करने का। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसमें क्या दिया हुआ हमारे पास, बिल्कुल आसान सवाल है। दस पेंसिल और बारह पेनों का क्रय मूल्य हमारे पास दिया हुआ कितना, एक सौ पचास रुपये। हमें किसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तीस पेंसिल और छत्तीस पेन। यहाँ से देख सकते हो पेंसिलों की संख्या क्या होगी, गुणा तीन, और पेनों की संख्या भी क्या होगी, गुणा तीन। तो हमारे पास जो टोटल जो हमारी कॉस्ट उसने बताई थी, क्रय मूल्य जो कॉस्ट प्राइस हमें बताया था, उसका भी हम गुणा तीन कर देंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, एक सौ पचास का तीन गुणा चार सौ पचास रुपये। बिल्कुल आसान और बेसिक क्वेश्चन यहाँ पर जो है रेलवे ने पूछा हुआ था।
तो यहाँ पर हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, उसको ध्यान से देखेंगे। टेन फिफ्टीन डिग्री हमारा किसके इक्वल दे रखा है, टू माइनस रूट थ्री के, और ये होता भी टू माइनस रूट थ्री के ही इक्वल है। आगे हमसे पूछा क्या गया है, हमें क्या सोल्व करना है यहाँ पर, tan fifteen degree cot seventy five degree plus tan seventy five degree और कोट फिफ्टीन डिग्री, ठीक है। ये मैंने यूट्यूब के ऊपर ही तुम लोगों को प्रोवाइड करवा रखी है। इसके ऊपर एक स्पेशल क्लास मैंने बहुत टाइम पहले दी थी, कम से कम एक साल पहले, जिसमें मैंने टेन फिफ्टीन के बारे में और कोट टेन सेवेंटी फाइव के बारे में, इन सब के बारे में बताया था तुम लोगों को कि यहाँ से जो है एग्जामिनर कई बार क्वेश्चन पूछने लगा है, ठीक है। जब से टी सी एस एग्जाम ने टी सी एस ने एग्जाम लेने स्टार्ट किए हैं, वो इन चीज़ों के ऊपर भी फोकस करने लग गया है। और उसने S S C C G L में क्वेश्चन यहाँ से पूछे थे, तो उनके ऊपर मैंने वीडियो प्रोवाइड करवाई हुई है, उसको देखना एक बार, चीज़ें समझ में आ जाएंगी। तो यहाँ पर क्या दिया हुआ हमारे पास, टेन पंद्रह डिग्री हमारा टू माइनस रूट थ्री के इक्वल हो गया, ठीक है। हम यहाँ पर लिख सकते हैं टेन पंद्रह डिग्री की जगह पे मैं लिखूंगा यहाँ पर टू माइनस रूट थ्री, ठीक है, इसको ब्रैकेट में रखेंगे। आगे क्या हमारा कोट सेवेंटी फाइव डिग्री, तो प्यारे बच्चों हमारा टेन फिफ्टीन डिग्री जो है वो कोट सेवेंटी फाइव डिग्री के इक्वल होता है, तो यहाँ पर मल्टीप्लाई में क्या आ जाएगा टू माइनस रूट थ्री, ऐसे का ऐसे आ जाएगा। प्लस आगे क्या होगा हमारा, यहाँ पर क्या है टेन सेवेंटी फाइव डिग्री, ठीक है प्यारे बच्चों, तो टेन सेवेंटी फाइव डिग्री जो होता है ना हमारा, ये टेन फिफ्टीन का अपोजिट हो जाता है, यानी कि इसका अगर मैं एक बटे कर देता हूँ तो मतलब कहना ये है कि बीच में अगर माइनस का साइन दिया तो ये प्लस का साइन हो जाएगा, ठीक है, टू प्लस रूट थ्री हो जाएगा ये, ठीक है। और आगे कोट जो पंद्रह डिग्री है हमारा, वो भी क्या हो जाएगा हमारा टू प्लस रूट थ्री, ठीक है, ये हो जाएगा। और अगर हम आगे इसको सोल्व करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा टू माइनस रूट थ्री का होल स्क्वायर, बीच में प्लस का साइन है, और इधर हो जाएगा टू प्लस रूट थ्री का होल स्क्वायर, ठीक है। जब इसको सोल्व करेंगे इन दोनों चीज़ों को, ठीक है, तो चार चार रूट तीन इधर माइनस का होगा, इधर आएगा प्लस का चार रूट तीन, ठीक है, ये दोनों चीज़ें कट जाएंगी और हमारे पास क्या बच जाएगा चार प्लस तीन सात, और उधर भी बच जाएगा चार प्लस तीन सात, ठीक है, और दोनों के बीच में ऐड का साइन है, तो यानी कि हमारा किसके इक्वल आ जाएगा सेवन प्लस सेवन फोर्टीन के इक्वल जो है ये आ जाएगा। तो प्यारे बच्चों नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा, ये हमारा दिया हुआ है वर्ग तथा वर्गमूल के टॉपिक से। पैंसठ का जो स्केयर है वो होता है हमारा बयालीस पच्चीस, तो हमें बताना है छः पॉइंट पाँच गुणा छः पॉइंट पाँच, यानी कि हमें छः पॉइंट पाँच का स्क्वेयर करना था प्यारे बच्चों। और स्क्वेयर जब हम करते हैं तो हमें एक बिल्कुल बेसिक सी बात होती है, दशमलव के बाद अगर यहाँ पर एक डिजिट दी हुई है तो जब हम इसका स्क्वायर करेंगे तो इसके बाद क्या हो जाएगा, दो डिजिट हो जाएंगी, यानी कि बयालीस दशमलव पच्चीस हमारा क्या हो जाएगा, इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा, बी ऑप्शन हमारे सामने यहाँ पर दिया हुआ है। तो प्यारे बच्चों हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ वो दिया हुआ है एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर हमारे पास कितना है, फोर्टी वन है, और एक्स वाई की वैल्यू हमारे पास बीस दी हुई है, तो हमें निकालना है एक बटे एक्स प्लस एक बटे वाई की जो वैल्यू है वो निकालनी है, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसी को सॉल्व कर लेते हैं कि ये क्या कहना चाहता है। तो यहाँ पर अगर मैं एलसीएम लूँगा, एक्स वाई मेरे पास एलसीएम आएगा और इधर आ जाएगा मेरा वाई प्लस और इधर आ जाएगा एक्स, ठीक है। बहुत ही बेसिक चीज़ है, इनके अंदर तुम्हारी स्पीड जो है वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्पीड होनी चाहिए, तभी जो है बहुत कम टाइम मिलता है एग्जाम में, और बहुत ही आसान क्वेश्चन जो है रेलवे पूछता है। सीबीटी टू में भी बिल्कुल इसी तरह के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे सीधे सीधे, इसीलिए सीबीटी वन के पेपर में सोल्व करवा रहा हूँ। बाकी जो अगर हाई लेवल के क्वेश्चन आते हैं, थोड़ा सा लेवल बढ़ता है, तो कंप्लीट मैथ का जो कोर्स है उसके अंदर तुम लोगों को पूरी जानकारी मिल जाएगी, ठीक है। कंप्लीट मैथ का जो कोर्स है उसमें मैंने एक एक चीज़ जीरो टू हीरो हर चीज़ पढ़ाई हुई है, तो वहाँ से तुम जाकर अपनी तैयारी कर सकते हो, ठीक है। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर चीज़ों को समझना है। हमारे पास क्या दिया हुआ है, एक्स वाई की वैल्यू तो अपने पास अवेलेबल है, यानी कि नीचे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, यहाँ पर बीस आ जाएगा, ये हमारे पास दिया हुआ है, ठीक है। अब ऊपर वाई प्लस एक्स की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है, तो वो कैसे निकालेंगे, समझना चीज़ों को। तो एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर हमारे पास फार्मूला है, क्या बनेगा, एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का square plus two x y, बोलो हाँ। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर क्या है, एक्स वाई की वैल्यू कितनी है, बीस है, तो अगर इसको मैं मल्टीप्लाई करूँगा तो ये कितना बन जाएगा तुम्हारा, चालीस बन जाएगा। एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर की वैल्यू हमारे पास कितनी दी हुई है, फोर्टी वन, यानी कि इकतालीस दी हुई है। तो इन दोनों को जब हम ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या बन गया, एट्टी वन बन गया प्यारे बच्चों, ठीक है। एट्टी वन है और इधर स्क्वायर है, तो अगर मैं एक्स प्लस वाई की वैल्यू यहाँ पर निकालना चाहूँ तो मुझे दोनों साइड क्या करना पड़ेगा, स्क्वायर रूट करना पड़ेगा, तभी इससे ये पावर कैंसिल हो जाएगी। तो इक्यासी का भी जब मैं स्क्वायर रूट करूँगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा, बच के आ जाएगा नौ, और इस नौ को हम यहाँ पर ऊपर लिखेंगे तो आंसर क्या बनेगा, नौ बटे बीस, यानी कि ए ऑप्शन जो हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा। यहाँ पर हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, ये हमारा दिया हुआ है <coughs> सॉरी भाई, प्रॉफिट एंड लॉस के टॉपिक से, ठीक है। बिल्कुल बेसिक सवाल है प्यारे बच्चों, कंप्लीट मैथ के कोर्स में मैंने ये सारे सवाल तुम लोगों को बहुत अच्छे से करवाए हुए हैं। अगर किसी को कोई डाउट है इन सवालों में, अच्छे से इनको बेसिक से समझना है तो वो कोर्स ज़रूर Purchase करे, ठीक है। और इसलिए नहीं कि मैं यहाँ पर कोर्स की कोई ऐड कर रहा हूँ, इसलिए प्यारे बच्चों क्योंकि चीज़ें जो हैं एग्जाम के अंदर सारी पढ़ाई हुई आ रही हैं, इसलिए मैं बता रहा हूँ तुम लोगों को। एक आदमी क्रय मूल्य से चार प्रतिशत हानि पर फूल बेचता है प्यारे बच्चों, ठीक है। उसको लॉस कितने का हो रहा है प्यारे बच्चों, उसको हो रहा है लॉस चार परसेंट का, बिल्कुल सीधी सीधी बात है। उसके बाद आगे उसने देखो क्या कहा है, परंतु पच्चीस ग्राम के बाट के स्थान पर वो बीस ग्राम के बाट का उपयोग करता है। ये भी बहुत बड़ी बात है प्यारे बच्चों। वो क्या करता है, अगर बाट था पच्चीस ग्राम का, वो यूज करता है कितना, बीस ग्राम, यानी कि तोलते टाइम भी वो गड़बड़ कर रहा है, तो उसे होने वाला लाभ प्रतिशत हमें बताना होगा कितना होगा। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर आप सीधा सीधा देख सकते हो, यहाँ पर डिफरेंस कितने का है, पाँच ग्राम का है, ठीक है। पाँच ग्राम की वो क्या कर रहा है, धांधलेबाजी यानी कि धोखेबाजी करता है, और कितने ग्राम पर करता है, देता कितना है, बीस ग्राम है, यानी कि बीस ग्राम के ऊपर वो पाँच ग्राम का क्या कर देता है, गड़बड़ कर देता है। इसको मैं काटूंगा तो फ्रैक्शन आएगा एक बटे चार, और एक बटे चार का मतलब होता है पच्चीस परसेंट, ठीक है। ये पच्चीस परसेंट का वो क्या करता है, प्रॉफिट कमाता है प्यारे बच्चों। लॉस चार परसेंट का दिखाता है और प्रॉफिट पच्चीस परसेंट का कमाता है, लेकिन हमें निकालना है ओवरऑल जो उसका प्रॉफिट है वो कितना होगा। तो ओवरऑल प्रॉफिट सीधा इसमें से इसको माइनस नहीं कर सकते प्यारे बच्चों। ए प्लस बी वाला फॉर्मूला तुम लोगों ने पढ़ा होगा, प्लस ए गुणा बी डिवाइड बाय हंड्रेड, ठीक है। ये वाला फॉर्मूला है प्यारे बच्चों, ये यूज होगा यहाँ पर। पहले हमारा आएगा लॉस माइनस का चार, फिर फिर आएगा हमारा प्लस का पच्चीस, ठीक है, फिर आएगा हमारा प्लस, और यहाँ पर हमारा क्या होगा, माइनस का चार गुणा प्लस के पच्चीस डिवाइड बाई हंड्रेड, ठीक है। यहाँ पर प्लस माइनस कुछ भी आ सकता है, तो ये हमारा पच्चीस से कट गया चार पे, चार से चार पे, यानी कि ये कितना बच गया प्यारे बच्चों, माइनस का एक पूरा ओवरऑल, ठीक है। इधर माइनस के चार है, इधर माइनस का एक है, तो कितना बन गया माइनस के पाँच और प्लस के हमारे पास पच्चीस है, तो इसको इसमें से आउट करेंगे तो कितना बचेगा बीस परसेंट, यानी कि ओवरऑल प्रॉफिट जो है उसका प्यारे बच्चों कितना निकलता है, बीस परसेंट का प्रॉफिट उसको मिलता है। बहुत आसान आसान सवाल है प्यारे बच्चों, पेपर में बिल्कुल चुटकियों में होने वाले सवाल हैं, और अगर फिर भी तुम लोगों को ये सवाल नहीं आते तो प्यारे बच्चों फिर बहुत बड़ा चिंता का विषय है। तो प्यारे बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा जो क्वेश्चन है ये मेंसुरेशन के टॉपिक से आया है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा हुआ है। लंबाई और चौड़ाई का अनुपात एक आयत है, रेक्टेंगल है, उसकी लंबाई और चौड़ाई यानी कि लेंथ और ब्रेड्थ का जो रेशो है हमारे सामने वो कितना है प्यारे बच्चों, टू रेशो वन है। आयत का परिमाप यानी कि पेरीमीटर और उसका क्षेत्रफल का संख्यात्मक मान, ठीक है, एरिया का, इनका जो अनुपात, इनका जो रेशो है वो कितना है, तीन अनुपात चार है। तो हमें आयत की यहाँ से लंबाई फाइंड आउट करनी प्यारे बच्चों, ठीक है। बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा हुआ प्यारे बच्चों, अगर बेसिक से बनाओगे तो बहुत लंबा जाएगा, इसको हिट एंड ट्रायल से करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। एक आध क्वेश्चन हिट एंड ट्रायल से भी होना चाहिए। तो हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, यहाँ से हिट एंड ट्रायल करेंगे। यहाँ पर उसने क्या कहा है, हमें लंबाई बतानी है कि कितनी है प्यारे बच्चों, ठीक है। लंबाई का मतलब क्या होगा, हमारी जो लेंथ है वो कितनी है, आठ यूनिट है। तो प्यारे बच्चों देखो समझना चीज़ों को, यहाँ पर इसका मतलब है दो यूनिट का मतलब कितना है, आठ यूनिट है, यानी कि इसका कितने गुना है, चार गुना। तो इसका चार गुना हमारे पास ब्रेड कितनी हो जाएगी प्यारे बच्चों, चार, ठीक है। ये हमारे पास आ गई लंबाई और चौड़ाई। तो लंबाई और चौड़ाई हमारे पास आ गई आठ और चार, यानी कि आठ और चार हमारी ये आ गई। तो हमारा जो परिमाप है वो कितना आना चाहिए, यहाँ पर परिमाप होना चाहिए हमारा कितना, आठ और चार बारह, और बारह का दोगुना कितना हो जाएगा प्यारे बच्चों, चौबीस, ठीक है। कितना हो जाएगा भाई, चौबीस। और हमारे पास जो एरिया है वो कितना होना चाहिए, आठ चौके बत्तीस, कितना हो जाना चाहिए प्यारे बच्चों, आठ चौके बत्तीस। अब हम इसको कैंसिल आउट करेंगे आठ से, आठ तिया चौबीस, ठीक है, और आठ चौके बत्तीस, यानी कि जब हमारा रेशो आया परिमाप का और एरिया का क्षेत्रफल का वो तीन अनुपात चार आना चाहिए। तो कंडीशन हमारी सेटिस्फाई हो गई है। इस तरह से हम इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। इसके अलावा इस क्वेश्चन को अगर बेसिक से बनाना चाहो तो, तो प्यारे बच्चों फिर एक्स वैक्स मान के इसको बहुत लेंथी क्वेश्चन हो जाएगा, इसलिए मैंने इसको डायरेक्ट बताया है कि जब इस तरह का क्वेश्चन एग्जाम में आ जाए पहले तो उस क्वेश्चन को स्किप कर दो, ठीक है। एक बार में अगर वो नहीं हो पा रहा है तो अगर फिर उसको बाद में टाइम टाइम मिलता है करने का तो प्यारे बच्चों हिट एंड ट्रायल से इस क्वेश्चन को करने की कोशिश करो। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है। एक संख्या के, देखो स्टेटमेंट को बहुत ध्यान से समझना है, सिंप्लीफिकेशन का बिल्कुल बेसिक सवाल पूछा हुआ है ये। एक संख्या के तीन प्रतिशत, ठीक है, और दूसरी संख्या के दो प्रतिशत, इन दोनों का जो योग है वो पहली संख्या के तीन प्रतिशत और दूसरी संख्या के पाँच प्रतिशत के योग का कितना प्यारे बच्चों, तीन बटे चार के बराबर है। पहली संख्या और दूसरी संख्या के बीच अनुपात बताना है, ठीक है। तो प्यारे बच्चों दो संख्याएं माननी पड़ेंगी, एक संख्या में माननी पड़ेगी एक्स और दूसरी माननी पड़ेगी वाई, ठीक है। बिल्कुल इक्वेशन बैठेगी यहाँ पर, लीनियर इक्वेशन बनेगी, उसको सोल्व करना है तो कैसे बनेगी देखो, पहली संख्या का तीन प्रतिशत, ठीक है, एक्स का प्यारे बच्चों तीन प्रतिशत हमें लेना पड़ेगा, ठीक है, एक्स गुणा तीन बटे सौ मैं यहाँ पर कर लेता हूँ, मतलब तीन प्रतिशत प्लस दूसरी संख्या है वाई, तो उसका दो प्रतिशत, ठीक है प्यारे बच्चों, वाई का दो प्रतिशत बटे में सौ, ये हमारे पास किसके बराबर है, पहली संख्या का तीन प्रतिशत, एक्स का प्यारे बच्चों तीन प्रतिशत, फिर से तीन बटे सौ, और प्लस में क्या होगा, दूसरी संख्या का पाँच बटे सौ कर लेंगे, ठीक है, पाँच प्रतिशत। इन दोनों को इस तरह से लिखेंगे और ब्रैकेट के अंदर इसको लिखना पड़ेगा क्योंकि इन दोनों के योग का तीन बटे चार है, ठीक है। इन दोनों का हमने टोटल सम किया और उसका तीन बटे चार हिस्सा निकाल लिया। अब आगे कुछ नहीं करना, पहले इस साइड जो हमारी जो राइट हैंड साइड है इसको सोल्व करो। यहाँ पर क्या होगा प्यारे बच्चों, इसको है ना जो बाहर तीन बटे चार है इससे मल्टीप्लाई कर दो यहाँ पर सीधा सीधा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये बन जाएगा हमारा तीन एक्स का हो जाएगा नौ एक्स बटे चार गुणा सौ हो जाएगा ये चार सौ, ठीक है प्यारे बच्चों। प्लस यहाँ पर हो जाएगा पंद्रह वाई और डिवाइड बाई कितना हो जाएगा, ये चार अंदर आएगा तो चार सौ, ठीक है, ये चीज़ें होगी। अब एक काम करना प्यारे बच्चों, ये हमारी ऊपर वाली इक्वेशन जो है ये हमारी नीचे वाली इक्वेशन के इक्वल है, ठीक है। हम दोनों साइड 400 से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। 400 से मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, अब देखो 400 से मल्टीप्लाई करूंगा तो मैं दो जीरो से दो जीरो यहाँ पर कट जाएंगे, इसके गुणा में अगर 400 लिखूंगा मैं तो दो जीरो से दो जीरो कट के बचा क्या चार, ठीक है। तो बन गया बारह एक्स प्लस इधर भी हमारा क्या बच जाएगा, दो बच जाएगा, बारह एक्स प्लस आठ वाई बराबर है किसके प्यारे बच्चों, इधर ये चार सौ नीचे से गायब हो जाएगा, नौ एक्स प्लस इधर भी चार सौ कट जाएगा प्लस पंद्रह वाई, ठीक है। नौ एक्स को इधर ले आओ, बच गया कितना तीन एक्स बराबर है आठ वाई को उधर ले जाओ तो पंद्रह वाई में से माइनस करेंगे तो कितना बचेगा सात वाई, ठीक है प्यारे बच्चों। हमें एक्स रेसो वाई निकालना है प्यारे बच्चों, तो ये आ जाएगा डायरेक्टली सेवन रेसो थ्री, ठीक है भाई, यानी कि बी ऑप्शन। इसको इससे बेसिक तरीका इस सवाल को करने का नहीं है, बिल्कुल आसान तरीका है, इस तरह से चीज़ें करनी पड़ेंगी। अगर इसको इसको इस तरह से चार सौ चार से चार सौ से मल्टीप्लाई नहीं करोगे तो फिर इक्वेशन को सोल्व करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों एग्जाम के अंदर हमारी जो अप्रोच होनी चाहिए थोड़ी सी एडवांस अप्रोच होनी चाहिए हमारी, तभी हम जो है जो मिनिमम टाइम है उसके अंदर पूरा पेपर सोल्व कर पाएंगे। क्योंकि अब NTPC का जो CBT 2 का पेपर है उसमें तुम्हारे पास सिर्फ नब्बे मिनट होंगे, ठीक है, और करने के लिए तुम्हारे पास सत्तर क्वेश्चन होंगे मैथ और रीजनिंग के, और प्यारे बच्चों उसके बाद पचास क्वेश्चन होंगे तुम्हारे पास जीके के, यानी कि एक सौ बीस क्वेश्चन को नब्बे मिनट के अंदर करना है, तो एक अपने आप में बहुत बड़ा मुकाम हासिल करना है। अदरवाइज फिर क्या होगा, देखो इस एग्जाम के अंदर ना सबसे बड़ी बात एक ही होती है कि कम टाइम में कौन चीज़ों को कर पाता है। अगर इसी एग्जाम को मान लो इसमें एक सौ बीस क्वेश्चन दिए होंगे, इसी एग्जाम को करने के लिए किसी भी बच्चे को अगर हम पूरा पूरा टाइम दे दे, कोई दो घंटे का दे भाई दो घंटे या फिर ढाई घंटे तीन घंटे का टाइम दे दे कि तीन घंटे में करना है, तो हर एक बच्चा इस पेपर को कर जाएगा, पूरे पूरे क्वेश्चन अटैम्प्ट कर देगा। इसीलिए यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ टाइम का खेल होता है। अप्रोच जो है वो एडवांस होनी ज़रूरी है, प्रैक्टिस होनी ज़रूरी है, ठीक है। यहाँ पर क्या दिया हुआ है, ए बराबर है दो बटे तीन बी, बी बराबर एक बटे तीन सी और ए अनुपात बी अनुपात सी हमें निकालना है, ठीक है। तो यहाँ से प्यारे बच्चों हम ए अनुपात बी कैसे, ए रेशो बी निकाल सकते हैं कैसे, ठीक है। ये बी इधर आएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास ए की वैल्यू आ जाएगी दो और बी की वैल्यू आ जाएगी तीन, ठीक है।
इधर सी, ठीक है, बी रेसो सी हमारे पास क्या होगा, ये सी इधर आएगा तो वन रेसो थ्री हो जाएगा ये, ठीक है। बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। तो हमें क्या करना होता है प्यारे बच्चों, यहाँ पर चीज़ों को समझना है, ठीक है। ये एक और ये तीन, इन दोनों को इक्वल करना है, तो इसको तीन से मल्टीप्लाई करेंगे, इधर भी इसको तीन से मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये आ जाएगा टू रेसो थ्री रेसो तीन तिया कितना होता है नौ, A ratio B ratio C हमारा आ गया टू रेसो थ्री रेसो नौ। बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। तो प्यारे बच्चों जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया हुआ है वो क्या दिया हुआ है, एक रेलगाड़ी उन दो व्यक्तियों को क्रमशः दस सेकंड आठ सेकंड में पार करती है जो क्रमशः चार मीटर पर सेकंड और दस मीटर पर सेकंड की चाल से उसकी विपरीत दिशा में चल रहे हैं, ठीक है। ये बात इंपॉर्टेंट है, याद रखना, विपरीत दिशा में चल रहे हैं। तो रेलगाड़ी की हमें क्या निकालनी है, स्पीड निकालनी है। तो प्यारे बच्चों ऐसा क्वेश्चन जब भी दिखेगा तो सीधे सीधे स्पीड ऑफ ट्रेन मान लो एक्स, ठीक है। हमने मान ली ट्रेन की जो स्पीड है वो कितनी है, एक्स मीटर पर सेकेंड, ठीक है भाई। और यहाँ पर क्या होता है प्यारे बच्चों, ऐसी कंडीशन में जो डिस्टेंस होती है ना, डिस्टेंस हमारी किसके इक्वल होती है, स्पीड गुणा टाइम के इक्वल होती है। तो वो हमारी क्या होती है, इक्वल होती है। इस इसको पार करने में ट्रेन जो अपनी लंबाई के इक्वल चलेगी, इसको पार करने में भी ट्रेन जो अपनी लंबाई के इक्वल चलेगी, यानी कि डिस्टेंस इक्वल ट्रैवल करेगी। अब यहाँ पर ये स्पीड है, ये भी स्पीड है और ये टाइम है अपने पास, ठीक है। तो क्या करेंगे, पहले पहले वाले की बात करेंगे, ठीक है। कितना टाइम लेता है, दस सेकेंड का, और मल्टीप्लाई करेंगे किसके साथ, जो हमारी जो स्पीड है, ठीक है, जो स्पीड देखो विपरीत दिशाओं में चल रहे हैं, ठीक है, इधर से ट्रेन जा रही है और उधर से आदमी आ रहा है, ठीक है। जब भी अपोजिट डायरेक्शन में चलते हैं तो स्पीड क्या होती है हमारी, ऐड हो जाती है। तो स्पीड क्या रहेगी यहाँ पर, टाइम हो गया दस सेकंड, डिस्टेंस निकालनी है हमें, तो एक्स प्लस, और पहला आदमी कितनी स्पीड से चल रहा है, चार मीटर पर सेकंड की स्पीड से चल रहा है, ठीक है। ये हमारी जो क्या होगी, डिस्टेंस होगी। उधर दूसरी साइड हम क्या करेंगे, आठ सेकंड का टाइम लेता है और ब्रैकेट के अंदर रखेंगे क्यों, एक्स प्लस जो उसकी स्पीड है वो कितनी है, दस मीटर पर सेकेंड बोलो, हाँ। तो यहाँ पर दो से कट गया चार पर, दो पर दो से कट गया पाँच पर, ठीक है। पाँच एक्स प्लस बीस बराबर है कितने के, चार एक्स प्लस चालीस के। एक्स उधर जाएगा माइनस हो जाएगा तो बचेगा कितना एक्स, और ये बीस उधर जाके माइनस हो जाएगा तो बचेगा कितना बीस, यानी कि एक्स की वैल्यू हमें निकालनी थी क्योंकि जो स्पीड थी ट्रेन की वो हमने क्या मानी थी एक्स, और ये अपने पास आ गई बीस मीटर पर सेकेंड जो उसकी स्पीड आ गई। बिल्कुल आसान सवाल था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर देखेंगे हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन, एक बार इसका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ना प्यारे बच्चों, इस <clears throat> इसके अंदर हमारे पास क्या दिया हुआ है, इसके अंदर दिया हुआ है एक समबहुभुज यानी कि एक पॉलीगन की बात करता है वो, बहिष्कोण यानी कि बाह्य कोण, उसका एक्सटर्नल एंगल कितने डिग्री का, बहत्तर डिग्री का, तो अंतःकोण क्या होगा प्यारे बच्चों, ठीक है। इस तरह से कोई भी पॉलीगन दिया होता है अपने सामने, उसका ये तो होता है इंटरनल एंगल और ये होता है एक्सटर्नल एंगल, ठीक है। ये इंटरनल एंगल हमारे पास एक्सटर्नल एंगल दे दिया कितने का, बहत्तर डिग्री का, इंटरनल एंगल हो जाएगा कितने का, एक सौ आठ डिग्री का। क्यों, क्योंकि दोनों का जो योग होता है ना वो कितना होता है, वन एट्टी डिग्री होता है, ठीक है। तो सिर्फ इतना था इस सवाल में और कुछ नहीं था।
तो प्यारे बच्चों जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है उसको पढ़ेंगे ध्यान से। एक कक्षा में साठ छात्र हैं, उसमें लड़कियों और लड़कों की संख्या का जो अनुपात है वो फाइव रेशो सेवन है, ठीक है। उल्टा दिया उसने, पहले गर्ल्स दी हैं फिर बॉय दिया है, ठीक है। ये जो चीज़ है बिल्कुल ध्यान रखनी है, लड़कों के नीचे लड़के और लड़कियों के नीचे लड़कियाँ। यदि पांच लड़के कक्षा से निकाल दिए जाते हैं तो लड़कों और लड़कियों की संख्या का अनुपात बताना। अब उल्टा पूछ लिया उसने, ठीक है। इस तरह से क्वेश्चन को घुमाकर चीज़ें पूछता है वो। तो फाइव रेशो सेवन का हमारे पास क्या दे रखा है उसने, रेशो, ये इधर लड़कियां हैं और उधर लड़के हैं, ठीक है। सात और पाँच बारह, ठीक है। तो बारह यूनिट की वैल्यू अपने पास कितनी प्यारे बच्चों, साठ है, तो इसका कितने गुणा है, पाँच गुणा है, यानी कि बॉयज़ कितने प्यारे बच्चों, इसका पाँच गुणा पैंतीस, और लड़कियां कितनी है, इसका पाँच गुणा पच्चीस। अब उसने क्या कहा है, पांच लड़के जो है कक्षा छोड़कर चले जाएंगे, ठीक है। तो इसमें से माइनस पाँच करेंगे तो कितने बच गए भाई, तीस बच गए, ठीक है। बीच में रेशो का साइन लगाओ, और ये लड़कियां कितनी है, पच्चीस है पहले से ही। तो रेशो पूछा है लड़कियों लड़कों और लड़कियों का, ठीक है, यानी कि हमें बॉयज रेशो गर्ल्स निकालना पड़ेगा। इसको हम काट लेंगे, पाँच से पाँच पे गया ये, पाँच का तीस पे, ठीक है। लेकिन बॉयज़ के नीचे बॉयज़ लिखना पड़ेगा और गर्ल्स के नीचे गर्ल्स, यानी कि सिक्स रेशो फाइव जो हमारे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ए ऑप्शन हमारा आंसर है, बिल्कुल आसान क्वेश्चन पूछा हुआ था। तो पहले बच्चों ध्यान से देखेंगे फिर से नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा मेंसुरेशन का है, रेक्टेंगल का क्वेश्चन है। एक आयत की लंबाई उसकी चौड़ाई से दो सेंटीमीटर अधिक है, ठीक है। एक आयत है, उसकी लंबाई और चौड़ाई हमें दी हुई है, ठीक है। अगर चौड़ाई एक्स है तो लंबाई कितनी हो जाएगी प्यारे बच्चों, एक्स प्लस टू। यदि आयत का परिमाप है बीस सेंटीमीटर, ठीक है, तो आयत का जो परिमाप होता है प्यारे बच्चों वो क्या होता है, टू इंटू लंबाई जमा चौड़ाई, ठीक है। इन दोनों को ऐड करेंगे तो ये बन जाएगा टू एक्स प्लस टू, ठीक है, ऐड करेंगे तो, और इधर दो से गुणा करेंगे बराबर है किसके, बीस के, ठीक है। अब ये कट जाएगा कितने पे, दस आएगा, यानी कि two x plus two is equal to ten. अगर मैं दो एक्स की वैल्यू यहाँ से निकाल लेता हूँ तो कितना आ जाएगा प्यारे बच्चों, यहाँ पर उधर जाके माइनस हो जाएगा, बचेगा आठ। एक्स की वैल्यू आ गई कितनी, चार, ठीक है। यानी कि चौड़ाई तो कितनी है प्यारे बच्चों उसकी चार है, और लंबाई कितनी है, छः है। लंबाई और चौड़ाई अपने पास आ गई, उसका क्षेत्रफल हमें फाइंड आउट करना है, तो लंबाई गुणा चौड़ाई यानी कि चौबीस सेंटीमीटर, ये दे रखा है बी ऑप्शन हमारे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो देखेंगे क्या है। यदि किसी संख्या का एक बटे आठ का एक चौथाई तीन सौ के बराबर है तो उस संख्या का एक बटे पाँच भाग किसके बराबर होगा, ठीक है। संख्या मान लेते हैं एक्स, उसका कितना भाग, एक बटे आठ भाग, ठीक है। और आगे क्या कहा है, उसका एक चौथाई, एक चौथाई का मतलब होता है उसका एक बटे चार भाग, ठीक, बराबर किसके, तीन सौ के। यहाँ पर कुछ कट नहीं रहा है तो x की वैल्यू निकल के आ गई, संख्या आ गई अपने पास कितनी, ये बत्तीस हो गया, उधर जाके बत्तीस इसको मल्टीप्लाई करेगा तो कितना आ जाएगा, बत्तीस तिया छियानवे, नौ हज़ार छः सौ हमारे पास संख्या आ गई। अब वो कह रहा है कि इस संख्या का हमें एक बटे पाँच निकालना है, ठीक है। संख्या का अगर एक बटे पाँच निकालना तो प्यारे बच्चों, ठीक है, तो हम एक बटे पाँच इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आएगा, ए, हमारा कट जाएगा ये पाँच एकम पाँच बचे चार, छियालीस, पाँच नहीं में पैंतालीस, पाँच दूनी दस और जीरो, उन्नीस सौ बीस हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा।
तो प्यारे बच्चों यहाँ पर हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये हमारा फिर से क्या है, मेंसुरेशन का भी कह सकते हैं इसको, ज्योमेट्री का भी कह सकते हैं, ठीक है। मेंसुरेशन में ही आता है ये क्वेश्चन। यदि चौंसठ सेंटीमीटर परिमाप वाले एक त्रिभुज की अंतर त्रिज्या आठ सेंटीमीटर है तो उस त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा, ज्ञात कीजिए। तो प्यारे बच्चों एडवांस मैथ में बहुत एडवांस जाके ये क्वेश्चन आते हैं। अगर बेसिक से इस क्वेश्चन को बनाने जाओगे तो पता नहीं कितना टाइम लग जाएगा और क्या पता आंसर सही निकले ना निकले, ठीक है। डायरेक्ट तरीका होता है इन सवाल को करने का, ठीक है। अंतर त्रिज्या यानी कि रेडियस हमारा किसके इक्वल होता है प्यारे बच्चों, एरिया अपॉन अर्ध परिमाप। ये फार्मूला था इसको करने का। अगर इसको बेसिक से पढ़ना है तो मैं फिर से रिकमेंड करूंगा कंप्लीट मैथ का जो मेरा कोर्स है उसमें जाओ, वहाँ पर सारी चीज़ें तुम्हें बेसिक से पढ़ा रखी हैं। यहाँ पर डायरेक्टली फार्मूला है, तो फॉर्मूला हमारे पास क्या दिया हुआ है, आर यानी कि रेडियस हमारे पास कितना प्यारे बच्चों, ये रहा आठ सेंटीमीटर, ठीक है। ये हमारा रेडियस दे रखा है। परिमाप कितना है, चौंसठ सेंटीमीटर। तो हमें निकालना है सेमी पेरीमीटर यानी कि अर्ध परिमाप। अर्ध परिमाप हमारा इसका आधा हो जाएगा बत्तीस सेंटीमीटर, ठीक है। आर अपने पास कितना है, आठ सेंटीमीटर। तो हमें क्या निकालना प्यारे बच्चों, एरिया, ठीक है। जब एरिया निकालना होगा हमें ये एरिया निकालना तो ये एस उधर जाके मल्टीप्लाई यानी कि रेडियस मल्टीप्लाई बाय अर्ध परिमाप यानी कि बत्तीस गुणा आठ अगर मैं करूँगा तो मेरे पास आ जाएगा दो सौ छप्पन। यहाँ पर मीटर सेंटीमीटर स्क्वायर जो भी यहाँ पर दिया हुआ है वही हमारी यूनिट यूज हो जाएगी। दो सौ छप्पन हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर एक और हमारा सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है, परसेंटेज का भी कह सकते हैं इसको, दोनों तरह से आसान क्वेश्चन है। ए का बीस प्रतिशत बराबर है बी के पच्चीस प्रतिशत के, ठीक है। ए का जो बीस परसेंट है प्यारे बच्चों वो बराबर है किसके, बी के पच्चीस परसेंट के बराबर है, ठीक है भाई। तो परसेंट से परसेंट कैंसिल, पाँच से कटेगा पाँच पे, पाँच से कटेगा चार पे, तो ए बटे बी यानी कि ए रेसो बी आ गया हमारे पास कितना, पाँच बटे चार, ठीक है। इन दोनों को क्या करते हैं, सौ बना लेते हैं। तो सौ बनाने के लिए इसको बीस से गुणा कर लेते हैं और इसको भी बीस से गुणा कर लेते हैं। तो प्यारे बच्चों ये कितना हो गया, ए हमारा सौ है तो बी हमारा कितना है, अस्सी है बस। उसने आगे क्या कहा है, ए का अट्ठाईस प्रतिशत, ठीक है, यानी कि इसका सौ का अट्ठाईस परसेंट कितना होगा, अट्ठाईस आ जाएगा, बोलो हाँ। तो बी के कितने प्रतिशत के बराबर होगा, यानी कि जो अट्ठाईस वैल्यू है ये बी का कितने प्रतिशत है, अस्सी का कितने प्रतिशत है, ये निकालना है। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर अट्ठाईस को लिखेंगे ऊपर और जिसके प्रतिशत में निकालना है तो उसको रखते हैं हम नीचे और मल्टीप्लाई करेंगे सौ से। बीस चौका अस्सी, बीस पंजे सौ, चार से कटेगा सात पे, सात की और पाँच की गुणा करेंगे तो आंसर आ जाएगा कितना, थर्टी फाइव, यानी कि ए ऑप्शन जो है हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए प्यारे बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ा जाए। यदि किसी वस्तु का क्रय मूल्य यानी कि कॉस्ट प्राइस सत्तर रुपये है तो उसे बेचने पर दस परसेंट हानि होती है तो उसका विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। तो प्यारे बच्चों बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और बहुत ही आसान है, मतलब पेन और कॉपी का यूज़ करने की कोई ज़रूरत है नहीं इस सवाल में। यानी कि जब टेन परसेंट हमारा जो कॉस्ट प्राइस होता है वो हमेशा कितने के इक्वल होता है प्यारे बच्चों, हंड्रेड परसेंट के इक्वल होता है। कितना है, सत्तर रुपये। दस परसेंट का लॉस होगा तो कितना परसेंट बच गया, नब्बे परसेंट की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी थी। तो सत्तर गुणा नब्बे बटे सौ कर लेते हैं तो जीरो से जीरो कट जाएंगे, तिरसठ रुपये जो है हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। बोलो हाँ।
ये हमारा बहुत अच्छा क्वेश्चन दिया हुआ है प्यारे बच्चों, और यहाँ पर क्या दिया हुआ है, निम्नलिखित को हल कीजिए, छः सौ चौरासी बाग नौ बाग जीरो पॉइंट पाँच। तो सबसे पहले तो बच्चों को यहाँ पर ना लिखने में ही इसका इशू रहेगा, इसको लिखा कैसे जाए, सबसे बड़ा इशू यही रहेगा कि इसको लिखा कैसे जाए, ठीक है। कुछ नहीं करना इस सवाल के अंदर, सबसे पहले दो पार्ट में इसको सोल्व कर लो, या तो इस तरह से सोल्व कर लो इसको, पहले इस पार्ट को फिर उस पार्ट को, लेकिन फिर भी थोड़ी कंफ्यूजन हो जाएगी, तो मैं इसको लिखने का तरीका बता देता हूँ तुमको। इसको इस तरह से लिखा जाएगा, छः सौ चौरासी बटे नौ और पॉइंट पाँच को ले लो एक बटा दो, ठीक है, इसको ले लो एक बटा दो और इसके बटे में लिख लो। तो जब इस तरह की कंडीशन होती है तो उसको जब हम ओपन करते हैं तो कैसे बनेगा, छः सौ चौरासी बटा नौ गुणा ये दो ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा और एक इसके बटे में आ जाएगा, ठीक है, रेसिप्रोकल हो जाता है ये। तो नौ सत्ता तिरसठ और नौ छः का चौवन, छिहत्तर का दुगना कितना हो जाएगा वन फिफ्टी टू। ये ऑप्शन हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगर इसको तुम दूसरे तरीके से करने की कोशिश करोगे कई बार क्या होगा, थोड़े कंफ्यूज हो जाओगे, आंसर जो है गलत आने के चांसेस हो जाएंगे। तो उस कंडीशन में तुम्हारा आंसर मैच भी कर जाएगा, लेकिन जो सही तरीका है उसको करने का ये सबसे बेस्ट तरीका है। इस तरीके से इस तरह का क्वेश्चन करना होता है। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर अलजेब्रा का क्वेश्चन है, ठीक है, बिल्कुल बेसिक है। X is equal to तीन, y is equal to पाँच, तो हमारे पास इक्वेशन है, इसके अंदर वैल्यू पुट करो और आंसर निकालो। तो इस तरह के क्वेश्चन में क्या करोगे, यहाँ पर x का स्क्वायर कितना हो जाएगा, नौ चौका छत्तीस, ठीक है, एक्स वाई कितना हो जाएगा, पाँच तीन पंद्रह चौके साठ, ठीक है, और यहाँ पर आ गया y का स्क्वायर, यानी कि y का स्क्वायर हो गया पच्चीस, ठीक है। अब इसको सोल्व करेंगे, इन तीनों को ऐड करेंगे, छः और पाँच ग्यारह, ठीक है। यूनिट डिजिट एक है, एक ही ऑप्शन ऐसा है जिसमें यूनिट डिजिट एक दी हुई है, तो सीधा यहाँ से आंसर लगा सकते हो, एक सौ इक्कीस जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो हमारा दिया हुआ है एच सी एफ और एल सी एम के टॉपिक से, ठीक है। बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, पूरा यूट्यूब के ऊपर मैंने चार घंटे की एक मैराथन क्लास में करवाया हुआ है, उससे बाहर कभी भी H C F L C M का सवाल नहीं जाएगा। और कंप्लीट मैथ का जो कोर्स है उसके अंदर तो मैंने इसको पढ़ा ही रखा है बहुत अच्छे तरीके से। तो सारी चीज़ें Pdf वगैरह सारी Telegram पर आपको मैं प्रोवाइड करवाता हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट। तो यहाँ पर क्या दिया हुआ है, दो संख्याओं का एच सी एफ और एल सी एम, ठीक है। एच सी एफ कितना प्यारे बच्चों यहाँ पर आठ है और एल सी एम है एक सौ साठ है। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर हमारे पास उन दोनों संख्याओं का हमें योग निकालना है कि क्या होगा, यानी कि उन दोनों का टोटल सम निकालना है। तो प्यारे बच्चों हमारे पास एक फॉर्मूला होता है एच सी एफ गुणा संख्याओं का रेशो, ठीक है। संख्याएं मान लेते हैं हम ए रेशो बी, ठीक है, दो संख्याएं हैं, एक संख्या ए है एक बी है। एच सी एफ गुणा रेशो ऑफ संख्या, मतलब संख्याओं का जो अनुपात है रेशो है वो बराबर है हमारा एल सी एम के, ठीक है भाई। तो एच सी एफ कितना दिया प्यारे बच्चों यहाँ पर आठ है, तो कट जाएगा कितना आएगा बीस, ठीक है। ए गुणा बी कितना आ गया बीस, तो यहाँ से इसके फैक्टर करेंगे, एक गुणा बीस ये फैक्टर पॉसिबल है, दो गुणा दस फैक्टर पॉसिबल नहीं है क्योंकि उनके बीच कॉमन कुछ नहीं होना चाहिए। और उसके बाद तीन चार, चार गुणा पाँच बनेगा हमारा, ठीक है। उसके बाद तो शायद कोई फैक्टर नहीं बनेगा, केवल दो ही फैक्टर इसके पॉसिबल है, ठीक है। बेसिक से पढ़ो इसको पहले, तब सारी चीज़ें समझ में आएंगी। तो यहाँ पर क्या होगा प्यारे बच्चों, दो फैक्टर पॉसिबल हैं तो दो ही तरह से संख्याएं बन सकती हैं, ठीक है, और इनको एच सी एफ से मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। तो पहला जो जोड़ा हमारा वो बनेगा, एक संख्या आठ हो जाएगी और एक हो जाएगी एक सौ साठ, ठीक है। तो इनका सम कितना बनेगा एक सौ अड़सठ, जो हमारे पास ऑप्शन में कहीं नहीं है, तो ये हमारा फैक्टर कट जाएगा। दूसरा बनेगा आठ चौका बत्तीस और आठ पंजे चालीस, ठीक है, इन दोनों का सम बनेगा सेवेंटी टू, ठीक है, सेवेंटी टू इनका सम बनेगा, तो सेवेंटी टू ऑप्शन में है, ये हमारा क्या हो जाएगा राइट आंसर बोलो। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव है, zero point zero two x is equal to zero point zero zero point five y. तो एक्स माइनस वाई बटे एक्स प्लस वाई की वैल्यू हमें यहाँ से फाइंड आउट करनी है। तो इसके लिए सबसे पहले क्या करो, यहाँ से दशमलव को गायब कर देते हैं, तो ये हो जाएगा दो बटे सौ एक्स बराबर पाँच बटे दस वाई के, ठीक है, यही आसान पड़ेगा इसमें। जीरो से जीरो काट लो, दो से गया पाँच पे, एक्स बटे वाई हमारे पास आ गया कितना, ये पाँच उधर जाके मल्टीप्लाई हुआ पच्चीस और नीचे आएगा एक, ठीक है, ये हमारे पास रेशो आ गया, वैल्यू कुछ भी मान लो, एक्स की वैल्यू पच्चीस है, वाई की वैल्यू एक है, तो हमें निकालना है एक्स माइनस वाई, ठीक है, पच्चीस में से एक गया हमारे पास बच गया चौबीस, एक्स प्लस वाई इन दोनों को ऐड करेंगे, पच्चीस प्लस एक कितना हो गया छब्बीस, काटेंगे बारह, दो से कट गया बारह और ये कट गया तेरह, ठीक है, बारह बटे तेरह ए ऑप्शन जो इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो यहाँ पर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसको देखते हैं, सिक्सटी एट क्वेश्चन है। एक विक्रेता छः सौ रुपये में तीन सौ आम खरीदता है, उनमें से कुछ आम सड़ गए और कुछ उसने फेंक दिए, ठीक है, उनको फेंक दिया। उसने शेष बचे हुए आमों को तीन रुपये प्रति आम की दर से बेच दिया और दो सौ दस रुपये का उसको प्रॉफिट हुआ। तो फेंके गए आमों का प्रतिशत हमें ज्ञात करना प्यारे बच्चों कि क्या कितने प्रतिशत आम जो वो ख़राब हुए थे या फेंक दिए गए या फिर सड़ गए थे। तो प्यारे बच्चों इस क्वेश्चन को करने का एक मास्टर तरीका भी है, लेकिन उसमें तुम लोग कंफ्यूज हो जाओगे, तो डायरेक्टली इसको थोड़ा बेसिक से करवाता हूँ मैं। देखो छः सौ रुपये के उसने कितने आम खरीदे प्यारे बच्चों, कॉस्ट प्राइस निकालते हैं पहले तीन सौ आम, ठीक है, तो कॉस्ट प्राइस आ गया एक आम का कितना दो रुपये, ठीक है। इसकी हालांकि कहीं ज़रूरत पड़ने वाली नहीं है, लेकिन फिर भी बता देता हूँ, कभी भी किसी भी क्वेश्चन में ऐसी चीज़ों की ज़रूरत पड़ जाती है। आगे उसने कहा है कुछ आम खराब हो गए, सड़ गए, जो भी है, उसने फिर बचे हुए आम को तीन रुपये के रेट में बेच दिया और दो सौ दस का प्रॉफिट हुआ, ठीक है, यानी कि प्रॉफिट हुआ दो सौ दस का। कॉस्ट प्राइस कितना था प्यारे बच्चों छः सौ रुपये, और प्रॉफिट होगा कितने का दो सौ दस का, यानी कि टोटल जो सेलिंग प्राइस है वो कितना आ गया आठ सौ दस रुपये, बोलो हाँ, ठीक है। आठ सौ दस रुपये में उसने सारी चीज़ें बेच दी, तो आठ सौ दस रुपये में उसने वो चीज़ें बेच दी। और अब मुझे एक बात बताओ, उसने एक आम तीन रुपये के हिसाब से बेचा, ठीक है, तीन रुपये का एक आम उसने बेचा, तो कितने आम बेचे होंगे, तो तीन से कटेगा सत्ताईस या इक्यासी, दो सौ सत्तर आम उसने बेचे, ठीक है। खरीदे थे उसने तीन सौ आम, बेचे उसने कितने तीन दो सौ सत्तर आम, यानी कि तीस आम जो है वो यहाँ से गायब हो गए बीच में कहीं, वो ख़राब हुए, सड़ गए, उसने फेंक दिया, जो उसने किया उनका वो खा गया, वो वो जाने, ठीक है, वो हमें नहीं पता। लेकिन कितने प्रतिशत है तीन सौ तीस आम जो है, तीन सौ का कितने प्रतिशत है प्यारे बच्चों, तो दस परसेंट है यार, सीधी सीधी दिखाई देने वाली बात है। तीस बटे तीन सौ मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड कट गया, ये दस पे गया, दस परसेंट हमारा क्या हो जाएगा इस सवाल का राइट आंसर, बोलो हाँ।
तो प्यारे बच्चों जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा वो क्या दिया हुआ है, मजदूर ए मजदूर बी से तीन गुना कार्य कुशल है, वे दोनों एक साथ मिलकर एक काम को 18 दिनों में पूरा कर सकते हैं, ए अकेले उस काम को पूरा करने में कितना टाइम लेगा। ठीक है, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन पूछ लिया। तो यहाँ पर ए रेशो बी कैपेसिटी का अनुपात दिया हुआ है, ए जो है वो तीन गुना ज़्यादा कुशल है किससे प्यारे बच्चों, बी से। ठीक है, दोनों की कैपेसिटी आ गई प्यारे बच्चों, और अगर इनका जो यानी कि अगर ए तीन काम करता है एक दिन में तो बी केवल एक काम करता है, दोनों मिलकर एक दिन में कितने काम करते हैं प्यारे बच्चों, तीन प्लस एक चार काम। ठीक है, कितने दिन काम करते हैं, अट्ठारह दिन में काम पूरा करते हैं, तो टोटल काम आ गया कितना, बहत्तर यूनिट यानी कि सेवेंटी टू। ठीक है, बहत्तर यूनिट हमारे पास काम अवेलेबल है। अब हमें करवाना किससे है, ठीक है, अगर ए अकेला उस काम को करेगा तो टोटल कितनी है, बहत्तर यूनिट है। ए अकेला एक दिन में कितनी करता है, तीन यूनिट है, तो प्यारे बच्चों तीन से इसको डिवाइड कर दो, कितना आ जाएगा, चौबीस दिन में ए अकेला जो है काम को कर देगा। ठीक है, अब अगर बात करेगा बी की तो बी कितने दिनों में काम करेगा प्यारे बच्चों, <clears throat> बी करेगा बहत्तर दिनों में, क्योंकि डेली एक यूनिट काम की वो करता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, इसका जो राइट आंसर है वो ए सी ऑप्शन, चौबीस दिन में वो जो है काम को पूरा करेगा। तो चलिए भाई हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी तरफ हम बढ़ते हैं। इनमें से कौन सी 9.2 और 10.5 के बीच आने वाली एक परिमेय संख्या है। ठीक है, तो इन दोनों के बीच में कौन सी संख्या है वहाँ पर आएगी। ठीक है, 9.2 और 10.5, ठीक है, इसको इस तरह से लिखो 9.20 और 10.50, ठीक है, इनके बीच में आएगी। 9.15, ठीक है, 9.20 से पहले आएगी, ये नहीं आएगी। ठीक है, 9.55 आ जाएगी बीच में। ठीक है, 9.55, 10.67 इससे बड़ा है, 9.08 इससे छोटा है, तो केवल आंसर क्या रहेगा, बी ऑप्शन। बोलो हाँ। तो भाई जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है उसमें क्या दिया हुआ है, हमें अंडर रूट यानी कि स्क्वायर रूट ऑफ चालीस छियानवे, ठीक है, चालीस छियानवे का हमें क्या करना है, वर्गमूल निकालना है। तो पहले बच्चों देखो इस तरह का जब क्वेश्चन तुम्हें दिखे तो सबसे पहले तो इसका यूनिट डिजिट देखो कि क्या है, छः है। ठीक है, तो छः हमारा जो यूनिट डिजिट होता है वो या तो छः वाले में आएगा या फिर चार वाले में आएगा, यानी कि यूनिट डिजिट जो है जिसका ये स्क्वायर होगा वो छः और चार में से बनेगा। ठीक है, तो पहले बच्चों यहाँ पर छः और चार दो में दिया हुआ है, तो ऐसे क्वेश्चन को डायरेक्टली कैसे सोल्व करना है। अब यहाँ पर तुम उठा लो पैंसठ को, ठीक है, पैंसठ का सबसे आसान होगा करना, क्यों, क्योंकि इसका डायरेक्टली लिखो पच्चीस और छः से एक ऐड कर लो इसमें बयालीस पच्चीस, ठीक है, कितना हो गया बयालीस पच्चीस। अब ये देखो चालीस छियानवे बयालीस पच्चीस से ज़्यादा है या कम है, तो कम है प्यारे बच्चों, अगर कम है तो ये छियासठ तो होगा नहीं, फिर फिर तो क्या आएगा चौंसठ हमारा राइट आंसर हो जाएगा। बोलो हाँ। तो चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एक्स एक्स माइनस पाँच परीक्षण दिए हुए हैं, x x minus one, x minus two, x minus three, x minus four, इनका जो हमें माध्य दिया हुआ है, एवरेज कह सकते हैं, मीन कह सकते हैं इनका, तो क्या है बीस है। तो पहले दो परीक्षणों का मध्य हमें निकालना प्यारे बच्चों, ठीक है। ये एक सीक्वेंस में चीज़ें लिखी हुई हैं, देखो एक्स एक्स माइनस वन इस तरह से चीज़ें लिखी हुई हैं। मान के चलो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ सात छः पाँच चार तीन, ठीक है, सब में माइनस एक माइनस एक माइनस एक, इस तरह से चीज़ें लिखी हुई हैं। तो इनका हमेशा एवरेज क्या होती है, बीच वाली वैल्यू, ठीक है। तो बीच वाली वैल्यू उठाएंगे यहाँ से, इसको काट दो, इसको काट दो, इसको काट दो, ठीक है।
और भाई इसको काट दो तो ये कितना आ गया एक्स माइनस टू, ठीक है भाई, एक्स माइनस टू आ गया अपने पास, और एक्स माइनस टू की वैल्यू अपने पास इसका जो है मध्य दिया हुआ कितना है बीस है, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई भाई बाईस आ गई बस। तो यहाँ पर हमें क्या निकालना है, एक्स और एक्स माइनस वन, ठीक है, पहली दो संख्याएं हैं इनका हमें मध्य निकालना। देखो पूछा है दो परीक्षणों का मध्य पहले, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर ये बाईस हो गया और ये बाईस में से एक गया कितना इक्कीस, ठीक है, बाईस प्लस इक्कीस हो गया अपने पास। तो बाईस प्लस इक्कीस है, दो संख्याएं हैं लगातार, इनके बीच की जो संख्या है वो इनका मध्य रहेगा साढ़े इक्कीस, या इन दोनों को ऐड करके दो से डिवाइड कर लो, आंसर क्या हो जाएगा तुम्हारा डी ऑप्शन, बोलो हाँ। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्या दिया हुआ है, सत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही एक रेलगाड़ी उसकी विपरीत दिशा में चल रहे एक मोटर सवार को दो सेकंड में पार करती है, ठीक है भाई। यदि मोटर सवार रेलगाड़ी की समान दिशा में चले तो उसे पाँच सेकंड में रेलगाड़ी पार करती है, तो मोटर सवार की चाल क्या होगी। ऐसा ही सवाल थोड़ी देर पहले हमने किया था। यहाँ पर क्या होता है, हमारी जो डिस्टेंस होती है, डिस्टेंस क्या होती है, स्पीड इंटू टाइम, ठीक है, ये हमारी हमेशा बराबर रहेगी। यहाँ पर टाइम सेकंड में दिया हुआ है, दोनों जगह सेकंड में दिया हुआ है। अगर इसको घंटों में चेंज करना चाहते हैं तो प्यारे बच्चों इसको दो से छत्तीस सौ से डिवाइड करेंगे, लेकिन वो दोनों साइड कट जाएगा, तो वो करने की कोई ज़रूरत नहीं है, सीधा सीधा लेना होता है इसको। कैसे करेंगे देखो, अगर गाड़ी चल रही है वो विपरीत दिशा में चल रहा है, पहली बात, पहली कंडीशन देखते हैं, ठीक है, सत्तर की स्पीड किसकी है, ट्रेन की, और अगर वो उसकी उसी की दिशा में विपरीत दिशा में अपोजिट डायरेक्शन में चल रहा है तो स्पीड क्या हो जाएगी, दोनों की आपस में ऐड हो जाएगी। तो कितना टाइम लेगा प्यारे बच्चों, दो सेकंड का, बराबर है किसके, ये डिस्टेंस कवर करेगा, क्योंकि ट्रेन की जो डिस्टेंस है, ट्रेन की जो लंबाई है, वो दोनों कंडीशन में क्या रहती है, बराबर। अब क्या होगा यहाँ पर, अब वो चलेगा उस सेम उसी डायरेक्शन में जिस दिशा में गाड़ी चल रही है, तो इधर उसकी स्पीड क्या हो जाएगी, माइनस हो जाएगी, और अब टाइम ज़्यादा लगेगा क्योंकि स्पीड कम हो गया, तो पाँच सेकंड का टाइम लग गया, तो ये कितना हो गया एक सौ चालीस प्लस दो एक्स बराबर तीन सौ पचास माइनस पाँच एक्स, ठीक है। अब ये पाँच एक्स इधर आएगा तो एक हो जाएगा सेवन एक्स बराबर है, इसको माइनस करेंगे तो बचेगा कितना दो सौ दस, सात से कटेगा तीन पे और जीरो पे, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई तीस, तो ये बच गया अपने पास तीस किलोमीटर पर हावर। हमें एक्स जो हमने स्पीड मानी थी किसकी प्यारे बच्चों, आप जो मोटर सवार है उसकी स्पीड मानी थी मोटर की, और वो हमारी आ गई तीस किलोमीटर पर हावर। तो चलिए प्यारे बच्चों, हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है इसको देखते हैं। बहुत आसान क्वेश्चन है ये भी, और सिंप्लीफिकेशन के टॉपिक से ये क्वेश्चन दिया हुआ है। सिंप्लीफिकेशन की मेरी कोर्स की पहली क्लास पढ़ोगे, दूसरी क्लास, तो दूसरी क्लास में ही तुम्हें ये जो है क्वेश्चन मिल जाएगा तुम्हें वहाँ पर। ये कंप्लीट मैथ के कोर्स की मैं बात कर रहा हूँ, और मैंने यूट्यूब पर भी कई बार करवा चुका हूँ इस तरह के क्वेश्चंस। तो ऐसा क्या है इस क्वेश्चन में देखें ध्यान से, ठीक है। हमें इन सबको आपस में मल्टीप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है, चंद सेकंडों में होने वाला सवाल है। एक दो तीन चार, ठीक है, कितनी बार दिया हुआ सात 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 चार बार, इनको आपस में मल्टीप्लाई करो, ठीक है भाई। अब प्यारे बच्चों ये तो होगी हमारी एक कंडीशन। अब आगे क्या दिया हमारे पास, ये एक बटे पाँच, दो बटे पाँच, तीन बटे पाँच और चार बटे पाँच, ठीक है। इसको करो अलग से ऐड, ठीक है, बीच में लगाओ प्लस का साइन क्योंकि ये प्लस होते हैं।
और इसको कैसे लिखोगे अब, देखो इनका नीचे क्या हमारा जो डिनोमिनेटर है हर दिया हुआ वो है पाँच, बाकी सभी को ऐड करो, चार तीन सात दो नौ और एक दस। अब इसको काट दो कितने पे, दो पे, ठीक है। इनको मल्टीप्लाई करके इसमें दो ऐड करो तो चार सत्ते अट्ठाईस हासिल दो, चार सत्ते अट्ठाईस और दो तीस की जीरो हासिल तीन, चार सत्ते अट्ठाईस और तीन इकतीस, जीरो आठ और दो ऐड करेंगे तो कितना आ गया इकतीस दस, ठीक है। नोकिया का इकतीस दस फ़ोन आ गया हमारा यहाँ से निकल के। बहुत पहले नोकिया का इकतीस दस फ़ोन बहुत ज़्यादा मार्केट में चलता था, आजकल तो कुछ बचा नहीं है उस तरह का। तो प्यारे बच्चों इस पेपर में जो मैथ के क्वेश्चन थे वो हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। अब मैं कंप्लीट मैथ का कोर्स के बारे में बता देता हूँ प्यारे बच्चों, ठीक है। ये कोर्स प्यारे बच्चों आप जो यूट्यूब के ऊपर एक ज्वाइन बटन होता है, ठीक है, ज्वाइन बटन, उसके ऊपर मैंने वीडियो डाली हुई है अलग से, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिलेगा कि यूट्यूब के ऊपर ही ज्वाइन बटन से मेंबरशिप के साथ कैसे कोर्स को Purchase करना है, ठीक है। केवल फिफ्टी नाइन रुपीज़ में आपको वो कोर्स मिल जाएगा, सिर्फ उनसठ रुपये में, ठीक है। सारा कोर्स आपके सामने होगा। इसके अलावा प्यारे बच्चों यदि आप इस कोर्स को ऐप के ऊपर लेना चाहते हो तो आजकल में उसके ऊपर अपडेट आ जाएगी कि इस ऐप के ऊपर जो है कोर्स लॉन्च होगा, लेकिन वहाँ पर आपकी जो कॉस्ट होगी प्यारे बच्चों वो आपको कम से कम टू फोर्टी नाइन की कॉस्ट उसकी पड़ेगी और वो छः महीने के लिए वैलिड होगा। इसमें अरिथमेटिक, एडवांस और NCERT, ठीक है, डेढ़ सौ प्लस क्लासेज आपकी कवर रहेंगी और Pdf आपको साथ में मिलेंगी। अगर कोई जानकारी लेना चाहते हो तो ये व्हाट्सएप नंबर है, इस नंबर पर आप व्हाट्सएप करके जो है जानकारी ले सकते हो, सारी चीज़ों की इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो प्यारे बच्चों और इस सीरीज़ के बारे में मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना है कि क्या ये सीरीज़ जो है कंटिन्यू करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। NTPC की है CBT 2 के लिए बहुत ज़बरदस्त रहने वाली है, यहाँ से क्वेश्चन डायरेक्टली एग्जाम में बनेंगे। और कैसी क्लास थी इसके बारे में कोई इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है तो सारी चीज़ें जो हैं आप कमेंट बॉक्स में एक बार कमेंट करके थोड़ा सा टाइम देके मुझे ज़रूर बताना प्यारे बच्चों। और यदि आप चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, अपने साथियों के साथ शेयर ज़रूर करें। जय हिंद, जय भारत, जय किसान।